नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 30 ठिकानों पर ईडी के छापे। Jharkhand में सिंडिकेट बना शराब के ठेके हासिल करने से जुड़े मामले में ईडी ने बुधवार को बड़ी कार्रवाई की है। जांच एजेंसी ने Jharkhand बंगाल में शराब कारोबारी करने वाले जितेंद्र तिवारी समेत कई नेताओं व कारोबारियों के बत्तीस ठिकानों पर छापेमारी की। इनमें Jharkhand के 30 व बंगाल के दो ठिकाने शामिल हैं। छापेमारी के दौरान ईडी ने राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के यहां से 30 लाख नकदी बरामद की है। वहीं कारोबारी विनय कुमार सिंह के यहां से करोड़ों के जेवर बरामद किए। रेड में जितेंद्र के सिंडिकेट में पक्ष विपक्ष के नेताओं व कारोबारियों की संलिप्तता के साक्ष्य मिले हैं। साथ ही सैकड़ों बैंक खाते व अरबों के निवेश की जानकारी मिली है। ईडी ने सभी के मोबाइल भी जब्त किए हैं। साथ ही सभी के आश्रितों की संपत्ति का ब्यौरा मांगा गया है। ईडी ने देर शाम जितेंद्र और उसके भाई अमरेंद्र को समन भी किया है। दोनों से शनिवार को पूछताछ होगी। दुर्घटना में तत्काल राहत के लिए बनाए हेलीपैड, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बुधवार को Jharkhand मंत्रालय में पथ निर्माण विभाग की समीक्षा की। इस दौरान अधिकारियों को सड़कों के किनारे हेलीपैड निर्माण को लेकर कार्य योजना बनाने का निर्देश दिया। इसके तहत सड़कों के उन लोकेशन को चिन्हित किया जाएगा जो हेलीपैड निर्माण के लिए उपयुक्त होंगे। इससे दुर्घटनाओं और आपातकालीन परिस्थितियों में घायलों को तत्काल एयरलिफ्ट कराकर अस्पताल पहुंचाया जा सकेगा। मुख्यमंत्री ने समीक्षा के दौरान कहा है कि बेहतर सड़कों के नेटवर्क से विकास को गति मिलती है। ऐसे में अच्छी सड़कों के निर्माण पर सरकार का विशेष जोर है। उन्होंने सड़कों की गुणवत्ता को लेकर कोई शिकायत मिलने पर संबंधित इंजीनियर और ठेकेदार के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की चेतावनी दी है। मुख्यमंत्री ने उच्च स्तरीय बैठक में विभिन्न सड़क परियोजनाओं की प्रगति की समीक्षा की। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अधिकारियों को सड़कों का निर्माण तय समय पर पूरा करने का निर्देश दिया है। Jharkhand के वित्त मंत्री के आवास पर ईडी की छापेमारी पर कांग्रेस का पहला बयान। Jharkhand में सत्तारूढ़ झामुमो नीत गठबंधन की घटक कांग्रेस ने बुधवार को राज्य के एक मंत्री के बेटे और कुछ अन्य लोगों से जुड़े परिसरों पर ईडी की छापेमारी को भाजपा के इशारे पर राजनीतिक प्रतिशोध बताया है। साथ ही आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले विपक्षी गुट भारत की छवि खराब करने के लिए ये सब कर रही है। राज्य में कथित शराब घोटाले के संबंध में मनी लॉन्ड्रिंग जांच के तहत ईडी ने जिन स्थानों पर छापेमारी की, उनमें से कई का संबंध वरिष्ठ कांग्रेस नेता और वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के बेटे रोहित उरांव से था। बता दें, Jharkhand कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा, ईडी की छापेमारी 2024 के संसदीय चुनावों से पहले भारतीय गठबंधन की छवि खराब करने के लिए केंद्र में भाजपा के इशारे पर राजनीतिक प्रतिशोध की कार्रवाई के अलावा और कुछ नहीं है।
स्कूल नहीं आई लड़कियां तो शिक्षकों ने दौड़ा दौड़ा कर पीटा। Jharkhand की राजधानी Ranchi के रातू थाना क्षेत्र के गुड्डू स्थित कृषक उच्च विद्यालय के तीन विद्यार्थियों को विद्यालय के शिक्षक एवं शिक्षिकाओं ने मंगलवार को मार पीट कर इतना प्रताड़ित किया कि एक छात्रा ने बुधवार की सुबह कीटनाशक पीकर जान देने की कोशिश कर दी। जानकारी के अनुसार दसवीं कक्षा की साक्षी कुमारी एवं असीता कुमारी व क्लास छः की रिया कुमारी मंगलवार को जैसे ही विद्यालय पहुंचे, स्कूल के सचिव अशोक महतो, प्राचार्य सीमा कुमारी, शिक्षिका श्वेता तिर्की व शिक्षक निरंजन महतो ने सोमवार को तीनों बच्चियों से स्कूल नहीं आने का कारण पूछा और फिर मारपीट करना शुरू कर दिया। पीड़ित छात्राओं ने बताया है कि चारों शिक्षकों ने पूरे स्कूल में दौड़ा दौड़ा कर उन्हें मारा, जिससे अपमानित होकर साक्षी कुमारी ने बुधवार की सुबह जहर पी ली। साक्षी का इलाज कटहल मोड़ स्थित Ranchi के रिची हॉस्पिटल में चल रहा है, जहां उसकी स्थिति नाजुक बनी हुई है। नक्सली संगठन टीएसपीसी के लिए काम करने वाले तीन गिरफ्तार। छतरपुर थाना प्रभारी शेखर कुमार के नेतृत्व में नक्सली संगठन टीएसपीसी के लिए काम करने वाले तीन समर्थकों को दो देसी हथियार के साथ गिरफ्तार किया गया। छतरपुर एसडीपीओ अजय कुमार ने बुधवार को पत्रकारों को बताया है कि उनको वरीय अधिकारियों के माध्यम से सूचना मिली थी कि छतरपुर थाना क्षेत्र के चुचुरा माड़ के समीप नक्सली संगठन टीएसपीसी के एरिया कमांडर नगीना जी अपने समर्थकों के साथ आने वाला है। सूचना के आलोक में उन्होंने छतरपुर थाना प्रभारी शेखर कुमार नेतृत्व में पुलिस टीम की गठन की, जिसमें एसआई रंजीत कुमार, रीतलाल यादव, सुभाष मलिक, मनु यादव, स्वच्छता पासवान, अख्तर हुसैन, अमर हुसैन सहित कई पुलिसकर्मी शामिल थे। पश्चिमी सिंहभूम में नक्सलियों का तांडव, चार दिन में चार हत्याएं। पश्चिमी सिंहभूम जिले के नक्सल प्रभावित गोइलकेरा थाना क्षेत्र में एक और हत्या से पूरे क्षेत्र में दहशत है। लगातार चार दिनों में यह चौथी हत्या है। हालांकि यह नक्सली घटना है या नहीं, अभी तक यह साफ नहीं हुआ है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार गोइलकेरा थाना अंतर्गत बिल्ला गांव के बोरूसाई टोला जाने वाले रास्ते पर इकतीस वर्ष युवक की मंगलवार की रात पत्थर से कूचकर हत्या कर दी गई। यह लगातार चौथे दिन जिले के नक्सल प्रभावित इलाके में हत्या की गई है। बुधवार की सुबह स्थानीय ग्रामीणों ने शव को देखा, इसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। इस घटना के बाद से पूरे जिले में दहशत है। मिजोरम हादसे पर Cm Hemant ने जताया शोक। पूर्वोत्तर भारत के राज्य मिजोरम में एक निर्माणाधीन पुल के ढह जाने से सत्रह लोगों की मौत हो गई। इस हादसे पर Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शोक व्यक्त किया है। उन्होंने माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्स पर लिखा है कि मिजोरम के सैरांग में निर्माणाधीन रेलवे पुल के गिरने से सत्रह श्रमिकों की मृत्यु की दुखद खबर मिली है। परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिजनों को दुख की यह घड़ी सहन करने की शक्ति दे।
दुर्घटना में घायल हुए लोगों को शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूं। बता दें, मिजोरम के सैरांग में निर्माणाधीन रेलवे पुल के गिरने से सत्रह श्रमिकों की मृत्यु की दुखद खबर मिली है। Jharkhand में टेट परीक्षा नियमावली के झमेल में फंसा। Jharkhand में शिक्षक पात्रता परीक्षा एक पहेली बनकर रह गई है। राज्य में साल 2011 से शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू होने के बाद अब तक दो बार 2013 और 16 में शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित हुई है, जबकि इसे प्रत्येक वर्ष आयोजित करने का प्रावधान है। नियम के अनुसार राज्य में बीते 12 वर्षों में 12 बार शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित होनी चाहिए थी, मगर विडंबना यह है कि जब कभी भी टेट आयोजित करने की बात होती है तो नियमावली में बदलाव करने में शिक्षा विभाग जुट जाता है। बता दें, शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए अब तक चार बार नियमावली में बदलाव हो चुके हैं। Cm Hemant ने इसरो और देशवासियों को दी बधाई। भारत का मिशन चंद्रयान-3 सफल हो गया है। इसकी सफलता पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसरो के साथ साथ देश के लोगों को भी बधाई दी है। बता दें, मिशन चंद्रयान-3 की सफलता पर पूरे देश में उत्साह जैसा माहौल है। भारत दुनिया का पहला देश है जो चांद के उत्तरी ध्रुव पर उतरा है। इसके साथ ही चांद पर पहुंचने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया। भारत के इस करिश्मे से दुनिया हैरान है। भारत की इस सफलता के बाद पूरी दुनिया इसरो का लोहा मानने लगी है। इसरो की सफलता पर पीएम मोदी के साथ साथ Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी बधाई दी है। जीरो बैलेंस पर खुले जनधन खातों में दो सौ पचासी करोड़ रुपए जमा। प्रधानमंत्री जनधन योजना ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत कर रही है। जीरो बैलेंस पर खुले जनधन खातों में फिलहाल दो सौ पचासी पॉइंट पाँच पाँच करोड़ रुपए जमा है। यह जमा राशि वैसे गरीब परिवारों की है जिनका कभी बैंक में खाता नहीं था। पहली बार खाता खुला तो बैंकों में उनका लेन देन भी बढ़ा। यह मजबूत होती ग्रामीण अर्थव्यवस्था का संकेत है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में आ रही समृद्धि का आलम यह है कि जीरो बैलेंस वाले खाते में भी कमी आई है। गढ़वा जिला अंतर्गत आठ लाख लोगों का जीरो बैलेंस पर जनधन योजना के तहत खाता खोला गया था। टेट पास सहायक अध्यापकों का आमरण अनशन शुरू। Jharkhand के टेट पास सहायक अध्यापकों ने सीधी नियुक्ति के लिए राजभवन के समक्ष आमरण अनशन शुरू कर दिया है। Jharkhand राज्य टेट पास सहायक अध्यापक समन्वय समिति बैनर तले शिक्षक अनशन पर बैठ गए हैं। उनका कहना है कि चौदह हज़ार बयालीस टेट पास सहायक अध्यापकों की सीधी नियुक्ति की जाए। सरकार वर्तमान में सहायक आचार्य के लिए जारी विज्ञापन को वापस ले और टेट पास सहायक अध्यापकों की पहले सीधी नियुक्ति करे। Jharkhand के मूलवासियों को सरकारी नौकरी से दूर करने और बाहरी लोगों को नौकरी देने के लिए ही यह नियमावली बनाई गई है।
चंद्रयान-3 की लैंडिंग का Ranchi के मेकॉन में भी मना जश्न। चंद्रयान-3 की सतह पर लैंडिंग का जश्न पूरे देश के साथ ही Ranchi के मेकॉन में मन रहा है। इस चंद्रयान मिशन में मेकॉन की भी अहम भूमिका रहा है। इसी खुशी के मौके पर मेकॉन के इंजीनियर्स काफ़ी खुश दिखे। बता दें, चंद्रयान-3 चांद की सतह पर सफलतापूर्वक उतर चुका है। इस सफलता में कहीं न कहीं Jharkhand का भी योगदान रहा है, जिसमें मेकॉन ने महती भूमिका निभाते हुए लॉन्चिंग पैड का डिजाइन तैयार किया था। इसरो के कार्य आदेश मिलने के बाद मेकॉन के 50 इंजीनियर्स की टीम ने चंद्रयान-3 के लॉन्च पैड की डिजाइनिंग को काफ़ी मकसद के बाद तैयार किया था। चांद की सतह पर चंद्रयान-3 के उतरने के इस अद्भुत क्षण को मेकॉन के सभा कक्ष से निहार रहे इंजीनियरों का इस मौके पर खुशी का ठिकाना नहीं रहा। गढ़वा में तेज बारिश के साथ वज्रपात में एक की मौत। Jharkhand में मानसून सक्रिय है। राज्य में लगभग सभी जगहों पर हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हुई है। कुछ इलाकों में भारी भी वर्षा हुई है। बुधवार को गढ़वा जिले में तेज बारिश के साथ वज्रपात भी हुआ। इसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई और चार छात्राएं गंभीर रूप से घायल हो गई। ये सभी छात्राएं स्कूल की छुट्टी के बाद घर लौट रही थी। रास्ते में वज्रपात हुआ और उसकी चपेट में ये छात्राएं आ गई। सभी भवनाथपुर सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में दसवीं की छात्राएं हैं। भारत मौसम विज्ञान केंद्र के Ranchi स्थित मौसम विज्ञान केंद्र ने बताया है कि Jharkhand में 25 अगस्त तक कुछ जगहों पर भारी वर्षा और वज्रपात होने की आशंका है। Cm Hemant ने मेक इन Jharkhand पॉलिसी की समीक्षा की। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने उद्योग विभाग द्वारा छोटे उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए तैयार किए गए मेक इन Jharkhand पॉलिसी 2023 की समीक्षा की है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि Jharkhand जैसे राज्य के सामाजिक व आर्थिक परिप्रेक्ष्य में एमएसएमई सेक्टर काफ़ी मायने रखती है। इस राज्य में इस सेक्टर के उद्योगों के विकास के लिए सभी जरूरी संसाधन उपलब्ध हैं। वहीं यह बड़ी संख्या में युवाओं को रोजगार देने की भी दक्षता रखता है। चंद्रयान-3 की सफलता पर जश्न में डूबा Jharkhand. बुधवार की शाम भारत चांद पर पहुंच गया है। दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान-3 के सॉफ्ट लैंडिंग के साथ ही पूरे देश में जश्न का माहौल हो गया है। Jharkhand में भी हर किसी के चेहरे पर खुशी देखी जा रही है। राजधानी Ranchi में जमकर आतिशबाजी हुई। वहीं मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने भी इसरो के वैज्ञानिकों समेत सभी देशवासियों को बधाई दी है। बता दें, चंद्रयान-3 की चंद्रमा में लैंडिंग करने की लाइव बुधवार शाम छह बजे साहिबगंज महाविद्यालय, केंद्रीय विद्यालय, संत जेवियर्स अंग्रेजी मीडियम मॉडल कॉलेज राजमहल में देखा गया है। Jharkhand में मेडिकल कर्मियों के 1246 पदों पर होगी नियुक्ति। स्वास्थ्य विभाग में पारा मेडिकल कर्मियों के 1246 पदों पर नियुक्ति Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से होगी। इनमें लैब टेक्नीशियन के छह तथा फार्मासिस्ट के पाँच सौ अठासी पद सम्मिलित हैं। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने बुधवार को नियुक्ति हेतु अधियाचना कार्मिक विभाग को भेज दी है। अब कार्मिक विभाग द्वारा अधियाचना आयोग को भेजा जाएगा। स्वास्थ्य विभाग ने इस बार सीधी पदों के साथ साथ बैकलॉग पदों पर नियुक्ति के लिए भी अधियाचना भेजी है। साथ ही आरक्षण के बिंदुओं पर संशोधित तथा कार्मिक विभाग से अनुमोदित रोस्टर की प्रति भी भेजी है। नियुक्ति Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा संचालन नियमावली 2023 के तहत होगी। गांवों में जाकर दांतों का मुफ्त इलाज करेगी मोबाइल डेंटल यूनिट। दांत की परेशानियों के लिए अब ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को शहर आकर सरकारी अस्पतालों के चक्कर नहीं लगाने होंगे। इसके लिए गांव के आसपास मोबाइल डेंटल यूनिट पहुंचेगी, जो दांत रोग का मुफ्त में इलाज करेगी। Jharkhand सरकार पाँच मोबाइल डेंटल यूनिट खरीद रही है। इसके लिए टेंडर की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। अधिकारियों के अनुसार एक यूनिट धनबाद को भी मिलने की संभावना है। बता दें कि राज्य में सरकार की तरफ से सिर्फ मेडिकल कॉलेज और सदर अस्पतालों में भी दांत रोग के इलाज की व्यवस्था है। जमशेदपुर में रविवार को चलाया जा रहा सुनो कहानी अभियान। बाल मन पर कहानी का असर सबसे ज़्यादा होता है। इसके माध्यम से बच्चों के मन में विषय वस्तु पूरी तरह से घर कर जाती है। बात जब दादी नानी की कहानियों की हो तो रोचकता बढ़ना स्वाभाविक है। फिर ना तो समय का ध्यान रहता है और ना ही भूख प्यास का। बता दे, दादी नानी के इस नुस्खे को हथियार बना जमशेदपुर की संस्था बच्चों को मोबाइल की लत छुड़ाने में जुटी हुई है। कोशिश रंग लाने लगी है और दादी नानी का नुस्खा बच्चों को बदमाशी और अन्य मामलों से ध्यान भटकाने के काम आने लगे हैं। मोबाइल की गिरफ्त में आ चुके बच्चों को यह तरीका भाने लगा है। इस अभियान का नाम दिया गया है सुनो कहानी और इसे रोटी बैंक संस्था चला रही है। Cm Hemant को ईडी का दूसरा समन, पूछताछ आज। Jharkhand में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को जमीन संबंधी मामले में पूछताछ के लिए ईडी ने दूसरा समन भेजकर 24 अगस्त गुरुवार को बुलाया है। वे ईडी कार्यालय जाएंगे या नहीं, इस पर संशय है। उन्होंने अब तक ईडी को इससे संबंधित कोई पत्राचार नहीं किया है। सूचना है कि वे ईडी के अधिकार को सर्वोच्च न्यायालय में भी चुनौती दे सकते हैं। वहीं इससे संबंधित सूचना भी अब तक सामने नहीं आई है। इसकी भी संभावना है कि वे ईडी से समय मांग सकते हैं अथवा कार्यालय जा सकते हैं। हालांकि गुरुवार को उनके शेड्यूल में प्रोजेक्ट भवन सचिवालय का कार्यक्रम है। Jharkhand में 25 अगस्त के बाद मौसम होगा साफ। Jharkhand के कई भागों में मानसून सक्रिय है। राज्य के उत्तरी भागों में अच्छी बारिश हो रही है। वहीं पिछले 24 घंटे के दौरान संथाल परगना में भारी बारिश हुई है। dumka में 110 मिलीमीटर बारिश हुई। राजधानी Ranchi में भी बादल छाए हुए हैं। हालांकि यहां 3 मिलीमीटर ही वर्षा हुई है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी Ranchi समेत पूरे राज्य में अगले 24 घंटे के दौरान अच्छी बारिश होने की उम्मीद है। कहीं-कहीं भारी बारिश होगी। वहीं 25 अगस्त से मौसम साफ होना शुरू हो जाएगा। राजधानी समेत आसपास के क्षेत्र में अगले 24 घंटे के दौरान मध्यम स्तर की बारिश होगी। कहीं-कहीं भारी बारिश भी हो सकती है। धन्यवाद।